हेलो एवरीवन तो आज हम करने जा रहे हैं ये पर्पल स्ट्रीकिंग्स हमारे क्लाइंट के ऊपर। इन्हें इस तरीके का फंकी कलर चाहिए था। तो देखते हैं इसका पूरा प्रोसीजर और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो गाइस सबसे पहले तो यहाँ हम देखेंगे इनका जो बेस है वो है फोर नंबर का, यानी कि अच्छे खासे ब्लैक हेयर हैं तो इन्हें हमें प्रीलाइट करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बिना प्रीलाइट किए हुए इसे कलर करेंगे तो ये कलर बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो जब भी आपके पास इस तरह के बेस कलर आते हैं थ्री नंबर या फोर नंबर तो उसे प्रीलाइट पहले कर लीजिए। तो प्रीलाइट करने के लिए यहाँ पर मैंने इनका कर लिया था फोर सेक्शन और उसके बाद मैंने यूज़ किया है शॉर्ट्सकॉफ का ब्लॉन्डर और इसे मैं मिक्स कर रही हूँ थर्टी वॉल्यूम के साथ में। और हमें इसे लिफ्ट करना है अप्रॉक्सीमेटली एट नंबर तक और यहाँ पर मैं इसे बिना फॉइल लगाए ओपन में ही एप्लीकेशन कर रही हूँ। तो इसे मैं बालियाज टेक्निक से जो है एप्लीकेशन कर रही हूँ। और मेरे क्लाइंट को ये कलर ग्लोबली नहीं चाहिए था, इन्हें सिर्फ बॉटम में चाहिए था, तो हम मिड लेंथ से लेकर इसे एंड तक जो है एप्लीकेशन कर रहे हैं। अगर आप इस कलर के हाइलाइट्स देना चाहते हो या स्ट्रिकिंग्स देना चाहते हो तो आप फॉइल पेपर भी यूज़ कर सकते हो। सो गाइज़ यहाँ पर हम एक सेक्शन छोड़कर एक सेक्शन यानी कि ऑल्टरनेट सेक्शंस में जो है ब्लीच का एप्लीकेशन करेंगे। और यहाँ पर मैंने डायगोनल शेप लिया है ताकि इनका जब हेयर का फ्लो आए तो वो यू शेप में आए, जो कलर जब फॉल हो तो वो यू शेप में दिखे, ना कि बिल्कुल स्ट्रेट में। सो, ब्लीच को हमको लगा के रखना है अप्रॉक्सीमेटली 20 टू 25 मिनट्स। आप बीच बीच में चेक कर लीजिए, इस तरीके का शेड हमें चाहिए। ये एट नंबर तक अच्छा खासा शेड आ चुका है। फिर इसे हमने अच्छे से प्लेन रिंस करके शैम्पू कर लिया था। शैम्पू के बाद हम इसे अच्छे से ड्राई कर रहे हैं और ड्राई करने के बाद मैंने यहाँ पर फिर से इनका फोर सेक्शन कर लिया है। अब फोर सेक्शन करने के बाद यहाँ पर मैं इन्हें यूज़ कर रही हूँ स्ट्रीक्स का वायलेट कलर और इसे मैं डायरेक्टली लगा रही हूँ। इसमें मैंने कुछ भी डेवलपर या आ, कोई भी मिक्सिंग नहीं की है। ये कलर रेडी आते हैं और इसे आपको डायरेक्टली जो प्रीलाइटेड हेयर होते हैं उस पर इस तरीके से एप्लीकेशन करना होता है। पर मेक श्योर कि आप अपना एप्लीकेशन बहुत अच्छे से कीजिए ताकि जो कलर है वो अच्छी तरह से अंदर डिपॉजिट हो जाए। इस कलर को लगा के हमें इसे एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स के लिए रखना है ताकि ये अच्छे से बालों के अंदर डिपॉजिट हो जाए। उसके बाद हम इसे प्लेन रिंस कर लेंगे और उसके बाद में हम इस पर अप्लाई कर लेंगे कंडीशनर ताकि हमारे जो बाल है वो नरिश हो जाए। सो गाइज़ अच्छे से हमने जो है इनके हेयर रिंस कर लिए थे, कंडीशनर कर लिया और अब बारी आती है स्टाइलिंग की। तो यहाँ पर जो है इन्हें मैं थोड़ा सा कर्ल्स करके स्टाइलिंग दे रही हूँ। देखते हैं स्टाइलिंग के बाद इनके बाल कैसे लगते हैं। अगर आपको ये हेयर कलर पसंद आया होगा तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टेक्निक कैसी लगी।